नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर हूं आपके सामने एडवांस क्लासिकल मैकेनिक्स से रिलेटेड एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा है लेक्चर नंबर फोर और आज के इस लेक्चर का हमारा टॉपिक क्या रहने वाला है? हमारा टॉपिक है degree of freedom. जो पहला क्वेश्चन हमारे दिमाग में आता है वो ये है कि what is degree of freedom. Degree of freedom को डिफाइन करना काफ़ी आसान है। अगर मैं आपके सामने degree of freedom की डेफिनेशन रखूंगा, आप कहोगे कि ये डेफिनेशन तो हमने पहले भी पढ़ी हुई है। डेफिनेशन क्या है, ध्यान सुनना। Degree of freedom of any system is defined as minimum number of independent coordinate to require specify its position. यानी मेरे पास कोई सिस्टम है और उस सिस्टम की पोजीशन को स्पेसिफाई करने के लिए, या इसको ऐसे ही बोल सकता हूं, उस सिस्टम के मोशन को कंप्लीटली डिस्क्राइब करने के लिए जितने minimum number of independent coordinate की जरूरत होती है उसी नंबर को हम क्या बोल देते हैं, उस सिस्टम का degree of freedom बोल देते हैं। आप बोलोगे कि ये चीज तो हमने कल भी डिस्कस की है, जब हम कल क्या पढ़ रहे थे, जनरलाइज कोऑर्डिनेट के बारे में डिस्कस कर रहे थे। और हमने क्या डिस्कस किया था कि generalise coordinate of any system is defined as minimum number of independent coordinate to require specify या बोलते हैं डिस्क्राइब इट्स मोशन कंप्लीटली। यानी किसी भी ऑब्जेक्ट के या किसी भी सिस्टम के मोशन को कंप्लीटली डिस्क्राइब करने के लिए जितने नंबर ऑफ जितने minimum number of independent coordinate की जरूरत पड़ती है उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, जनरलाइज कोऑर्डिनेट बोलते हैं। और वो जितने नंबर होते हैं वो एक है, दो है, तीन है, और उसे ही हम क्या बोलते हैं, degree of freedom बोलते हैं। तो यहां से आपको एक फील तो आ गया होगा कि जनरलाइज कोऑर्डिनेट और degree of freedom दोनों क्या होते हैं, सेम होते हैं। और हम ऐसा ही बोल सकते हैं कि मैक्सिमम नंबर ऑफ सिस्टम के लिए नंबर ऑफ जनरलाइज कोऑर्डिनेट और degree of freedom of that system will be same, दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे। और यही क्या है हमारा degree of freedom है। अब क्या करेंगे, एक अलग अलग एग्जाम्पल देखेंगे और वहां से हमारा जो कॉन्सेप्ट होगा degree of freedom का वो क्या हो जाएगा, कॉन्क्रीट हो जाएगा। उससे पहले जो इसकी डेफिनेशन है एक बार क्या कर लेते हैं, दोहरा लेते हैं। तो डेफिनेशन क्या है, degree of freedom की definition, minimum number of independent coordinate, समझ में आता है, इंडिपेंडेंट यानी जो एक दूसरे पर डिपेंड नहीं कर रहे हैं, require to specify the position of any system of particles is equal to degree of freedom of that system. Simple से डेफिनेशन है, कोई जोर जबरदस्ती करने की बात ही नहीं है। कल भी डिस्कस किया यही चीज और आज भी हम वही बोल रहे हैं, बस कहने का तरीका अलग है। वहां क्या था, नंबर ऑफ जनरलाइज कोऑर्डिनेट थे और यहां क्या आ गया, degree of freedom आ गया। नाउ दूसरी चीज, most of the time degree of freedom of system is equal to number of generalised coordinate. ठीक है, ऑब्वियस सी बात है कि मोस्ट ऑफ the time क्या होता है कि जो degree of freedom होती है किसी एक सिस्टम की वो नंबर ऑफ जनरलाइज्ड कोऑर्डिनेट के बराबर होती है। And it is given by, कल ही हमने डिस्कस किया है कि number of generalised coordinate small n is equal to three n minus m. यहां पर जो मेरे पास क्या है, स्मॉल एन है, ये क्या है, नंबर ऑफ जनरलाइज्ड कोऑर्डिनेट है, और जो स्मॉल एम है वो क्या है मेरे पास यहाँ पर कंस्ट्रेंट है, या बोलते हैं नंबर ऑफ कंस्ट्रेंट है, और जो यहाँ पर क्या है एन है, जो कैपिटल एन है वो क्या है, नंबर ऑफ पार्टिकल है। ये क्या है, नंबर ऑफ पार्टिकल है। ये बात समझ में आई आपको। तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, degree of freedom is define, या बोल सकते हैं is describe, या बोल सकते हैं is symbolically represented as F. कैसे दिखाते हैं हम इसको, एफ से दिखाते हैं। तो स्मॉल एफ इक्वल टू कितना आ जाएगा यहाँ से, ये थ्री एन माइनस एम आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये एफ क्या है मेरे पास, degree of freedom है। एफ क्या है मेरे पास, degree of freedom है। एन क्या है, नंबर ऑफ पार्टिकल है, और जो एम है वो मेरे पास क्या है, कंस्ट्रेंट है। सिंपल सी क्या है यहाँ पर इसका एक मैथमेटिकल रिलेशन निकाल दिया हमने कि किस तरह से हम किसी भी एक सिस्टम के लिए degree of freedom क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे। ओके, क्लियर है बात। नाउ कभी कभी इसी फॉर्मूले का एक और रूप होता है, इसको और करके ऐसे लिख सकते हैं हम कि degree of freedom of any system F equal to कितना हो जाएगा, ये ये होता है मेरे पास कितना, N D minus M. Okay, F equal to N D minus M. अब यहां पर एन क्या है, सेम चीज, number of particle, small m क्या है, कंस्ट्रेंट, नंबर ऑफ कंस्ट्रेंट। अब यहां पर एक नई चीज आई डी, तो डी क्या है यहां पर, डी है डायमेंशन। डी क्या है मेरे पास, डायमेंशन है। डायमेंशन का मतलब हम सब जानते हैं one dimension, two dimension, three dimension, तीन डायमेंशन होती है ना। अगर हम स्पेस की बात करें तो स्पेस is three dimensional. अगर हम टाइम को हटा के बात करें तो one dimensional, two dimensional, x along x axis, along y axis, along z axis. तो अगर मेरे पास डी इक्वल टू थ्री है तो इसका मतलब कहाँ है वो, थ्री डायमेंशन में है। अगर मैं डी इक्वल टू टू है तो कहाँ है वो, टू डायमेंशन में है। और डी इक्वल टू कितना अगर वन है तो हम कहाँ चल रहे हैं, वन डायमेंशन में चल रहे हैं। इसका मतलब ये जो मैंने केस यहाँ पर लिखा हुआ है ये किसके लिए है, एक स्पेशल केस है जो किसके लिए लिखा हुआ है, थ्री डायमेंशन के लिए लिखा हुआ है, ठीक है। अगर हम three dimension x y z तीनों में एक साथ चल रहे हैं तो वहां पर डी जो कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा और ये फॉर्मूला अरेंज हो जाएगा। अगर हम एक प्लेन में चल रहे हैं तो डी जो कितना आएगा, टू आएगा। और अगर हम किसी एक एक्सेस के अलोंग चल रहे हैं, या तो एक्स एक्सेस के अलोंग या वाई एक्सेस के अलोंग या जेड एक्सेस के अलोंग, तो वहां पर डी की जो कितना आएगा, वन आएगा और वो क्या हो जाएगा, वन डायमेंशनल केस हो जाएगा। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, किसी भी एक सिस्टम के लिए degree of freedom को कैलकुलेट करेंगे। अब क्या करते हैं, इससे रिलेटेड ढेर सारे जितने हो सकते हैं इस पूरे लेक्चर में एग्जाम्पल करेंगे और आपका degree of freedom से का जो कॉन्सेप्ट है वो क्या हो जाएगा, आज स्ट्रांग हो जाएगा, ठीक है। देखो एग्जाम्पल नंबर वन, पहला एग्जाम्पल लेके चलो, सिंपल सा एग्जाम्पल लेते हैं। A free particle in space, single particle है और कहाँ है, स्पेस में है। A free particle, a a particle in free space, a particle in free space, in free space. कहने का मतलब क्या हुआ कि अगर मैं ये बोलूं कि मेरे पास यहाँ पर क्या है, एक स्पेस में डिजाइन करूं, ये क्या हुआ, X Y Z coordinate system हुआ, और मान लिया यहाँ पर क्या है, एक पार्टिकल है, इसके कोऑर्डिनेट क्या है मेरे पास, x comma y comma z है। अब ये फ्री स्पेस में है, इसका मतलब एक्स वाई जेड तीनों क्या है, इंडिपेंडेंट है, यानी यहां पर कोई रिलेशन नहीं है एक्स वाई और जेड के, तभी तो फ्री होगा ना ये, यानी फ्रीली इस स्पेस में कहीं भी घूम सकता है। It mean x y z all three are independent and they are specifying its position. वो क्या कर रहे हैं, किसी एक पॉइंट ऑफ इंस्टेंट पर इसकी पोजीशन को स्पेसिफाई कर पा रहे हैं। तो इसका मतलब x y z are generalise coordinate है या नहीं है, और कितने नंबर ऑफ जनरलाइज कोऑर्डिनेट है, तीन है, तो इसका degree of freedom भी कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। ना अब इसको क्या करते हैं, इस मैथमेटिकल फॉर्मूले से क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे करोगे देखो, ये मेरे पास एक फ्री पार्टिकल, let us इसका मास कितना बोल दिया मैंने, m बोल दिया, और थ्री डायमेंशन में घूम रहा है, तो f equal to क्या होता है हमारे पास, या उससे पहले n equal to कितना है मेरे पास, वन है, d equal to कितना है मेरे पास, थ्री डायमेंशन में घूम रहा है, और कोई कंस्टेंट है, कंस्टेंट नहीं है, तो m equal to कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो degree of freedom कितना होता है मेरे पास, एन डी माइनस एम के बराबर होता है। तो degree of freedom will be equal to कितना आ जाएगा ये n, यानी one into three, one into three और माइनस कितना आ गया, जीरो आ गया। तो degree of freedom F equal to कितना आ गया, थ्री आ गया। ठीक है, आप वैसे भी कर सकते थे क्वालिटेटिवली और क्वांटिटेटिवली, हमने क्या कर दिया यहाँ पर प्रूफ कर दिया कि एफ इक्वल टू इसके लिए कितना होगा, तीन होगा। क्लियर है इतनी बात। तो एक सिंपल सा क्या था मेरे पास, एक एग्जाम्पल था। दूसरा एग्जाम्पल देखो कि कोई एक पार्टिकल है इस तरह से, इस तरह से कोई एक पार्टिकल है जो अलोंग ए, ध्यान सुनना वर्डिंग को सुनना, particle moving along a string, particle particle moving along moving along a string, जो क्या कर रहा है, किसी एक स्ट्रिंग के अलोंग क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। माना ये वो स्ट्रिंग है, इस तरह से ये वो क्या है, स्ट्रिंग है, और ये जो पार्टिकल है वो इस स्ट्रिंग के अलोंग क्या कर रहा है, मूव कर रहा है, ऐसे करके इस तरह से। ये क्या है, इसके मोशन की डायरेक्शन है। तो इस तरह से ये पार्टिकल इस स्ट्रिंग के अलोंग क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। और let us से इसका मास कितना है, एम है। बताओ इसका degree of freedom कितना होगा। देखो जब ये पार्टिकल इस स्ट्रिंग के अलोंग मूव कर रहा है तो ऑब्वियस कहाँ मूव कर रहा है, ये एक प्लेन में मूव कर रहा है। अगर मैं डिफाइन करना चाहूँ एक एक्स वाई जेड प्लेन, तो ये एक्स एक्सेस है, तो ये वाई एक्सेस है, और जेड एक्सेस कहाँ की ओर है, आपकी ओर है। तो this is our x axis, this is our y axis and this is our z axis. और कहाँ किसके अलोंग मूव कर रहा है, इस स्ट्रिंग के अलोंग मूव कर रहा है। तो इसका मतलब इसके लिए जो डायमेंशन है, यहाँ पर नंबर, पहले तो नंबर ऑफ पार्टिकल कितना है मेरे पास, वन है। डायमेंशन कितना हो जाएगा बताओ, एक प्लेन में है तो डायमेंशन कितना हो गया, टू हो गया। कंस्ट्रेंट कितने हैं, कौन बताएगा बताओ, constraint, number of constraint. This particle is constraint to move along string, है या नहीं है? आंसर है हाँ जी है। तो कंस्ट्रेंट कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। ठीक है, तो अगर ये चीज़ है मेरे पास तो फॉर्मूला कहाँ है, ये है, लगा दो फॉर्मूला। तो यहाँ से मेरे पास एफ इक्वल टू कितना होता है, एन डी माइनस एम होता है। तो this will be equal to N की जो कितना है मेरे पास, वन है, और इंटू टू माइनस कितना आ गया, वन आ गया, तो आंसर कितना आ गया, वन आ गया। तो degree of freedom कितना हो गया इसके लिए, वन हो गया। क्लियर है बात, ओके। ना थोड़ा सा क्या करते हैं, अपने प्रॉब्लम को आगे बढ़ाते हैं या एग्जाम्पल को आगे बढ़ाते हैं। उससे पहले ये बढ़ाना पड़ेगा मुझे। देखो एक और एग्जाम्पल देखो कि particle moving along y is equal to sine x, लिखो थर्ड, लिखो यहां पर थर्ड क्या है, particle moving along moving along Y is equal to cos x लिख लो आप, साइन एक्स लिख लो, आपकी मर्जी, ठीक है। यानी y is equal to cos x, एक क्या है मेरे पास पाथ है और उसके अलोंग क्या कर रहा है पार्टिकल हमारा मूव कर रहा है। तो y is equal to cos x मैंने बनाओ तो ये x y access हो गया, ये x access हो गया, ठीक है। और y is equal to cos x कैसे आता है, ऐसा कुछ आता है, ये ग्राफ हो गया इसका, ठीक है, ये बात समझ में आ रही है। और पार्टिकल क्या कर रहा है, इसके अलोंग क्या कर रहा है, मूव कर रहा है, ठीक है, इस तरह से यहाँ को फिर ऐसे फिर ऐसे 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 मूव कर रहा है पार्टिकल हमारा ना। अब इसका degree of freedom कितना होगा बताओ। अगेन हमारे पास यहाँ पर डायमेंशन या नंबर ऑफ पार्टिकल कितना है, वन है। डायमेंशन डी इक्वल टू कितना है, टू डायमेंशन मूव कर रहा है, एक्स वाई प्लेन में है, तो डायमेंशन कितना होगा, टू हो गया। कंस्ट्रेंट कितने हैं, this particle is constraint to move along this particular path, तो इसका मतलब एम इक्वल टू कितना आ गया, वन आ गया। तो यहाँ से मेरे पास degree of freedom कितना आ जाएगा, one into two minus one, और टू माइनस वन कितना हो गया, ये वन हो गया। तो degree of freedom कितना आ गया मेरा यहाँ पर, वन आ गया, सिंपल। Now अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, एक और एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल नंबर फोर लेके चलो। अभी जो मेरा पार्टिकल है वो कुछ इस तरह से मूव कर रहा है अलोंग ए सर्कुलर पाथ। क्या बोलूं, पार्टिकल मूविंग, या उससे पहले हाँ, particle moving along a circular path, particle moving along a circular path, circular path, यानी कुछ ऐसे है, ये एक्स एक्सेस है और इसको मैंने वाई एक्सेस बोल दिया, और पार्टिकल इस पाथ के अलोंग क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। और ये पाथ कैसा है, सर्कुलर पाथ है, ये हम अज्यूम करके चले हैं। This is our circular path और particle is moving in this way and this is radius of this path which is r. Okay, तो मुझे बताना है इसका degree of freedom कितना होगा। अगेन फॉर्मूला ये है हमारे पास, तो सबसे पहले क्या करो, नंबर ऑफ पार्टिकल कितना है मेरे पास, वन है, डायमेंशन कितना हो जाएगा, प्लेन मूव कर रहा है तो डायमेंशन कितनी हो गई, टू हो गई, ठीक है। और एम कंस्ट्रेंट कितना है, वन है, because this particle constraint move along this circular path, ठीक है। एम इक्वल टू कितना हो गया, वन हो गया। तो degree of freedom कितना आ जाएगा मेरे पास, अगेन फॉर्मूला क्या होता है, एन डी माइनस एम होता है, तो one into two minus one, तो आंसर कितना आ जाएगा मेरे पास, वन हो जाएगा। तो इस केस के लिए भी degree of freedom कितना निकल के आया, वन निकल के आया। अगला देखो, और एक, एक और एग्जाम्पल देखें, एग्जाम्पल नंबर फाइव देखो, पार्टिकल is moving, एक मेरे पास इस तरह से फिगर दे रखा है, इसको मैंने एक्स एक्सेस बोल दिया, इसको मैंने वाई एक्सेस बोल दिया, और यहाँ से ये वायर है यहाँ पर, और ये वाई एक्सेस से कितने एंगल पर है, थीटा एंगल पर है, और इस पर एक बीट है, ठीक है, बीट समझते हो आप, दाना। तो इस तरह से इस पर क्या रखा उन्हें, एक बीड रखा हुआ है, तो this is our bead, B E A D, bead, जो इस तरह से इस डायरेक्शन में क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। और हमें बताना है कि यहाँ पर degree of freedom कितना होगा अलोंग this wire. जो ये है ये वायर है, ठीक है, ये मेरे पास क्या है यहाँ पर वायर है, and this bead is moving along this wire. कैसे निकालोगे बताओ। अगेन जो मेरे पास नंबर ऑफ पार्टिकल है वो कितना है, एन इक्वल टू वन है, डी इक्वल टू कितना है, टू है, क्योंकि प्लेन में मूव कर रहा है, और फिर यहाँ पर डी इक्वल टू टू है, और कंस्ट्रेंट कितना है, वन है, कि this Bead is moving along this wire, तो यहाँ से degree of freedom F equal to again कितना आ गया, वन इंटू टू और minus one, again F equal to कितना आ गया, वन आ गया, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर नोट करो, जब भी आपके क्वेश्चन की लैंग्वेज में क्या आए, ये आए अलोंग, अलोंग, अलोंग और अगेन यहां पर भी अलोंग, तो degree of freedom कितना होगा, वन होगा। हमेशा ध्यान रख लो, कमेंट लिख दो यहां पर, तो कमेंट क्या हो जाएगा, if language in language of question we have along, along a path, along a wire, along a circle, ऐसा कुछ आए तो हमेशा degree of freedom कितना होगा, वन होगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो ये क्या बन गई, एक ट्रिक टाइप की बन गई, या बोल सकते हैं एक कॉन्सेप्ट हमने क्या किया यहाँ से जनरेट किया ये सारे क्वेश्चन या फिर ये सारे एग्जाम्पल लेने के बाद। जब भी क्या आए अलोंग आए कि along a this path, along a curve, along a parabola भी हो सकता है, अलोंग ए हाइपरबोला भी हो सकता है, along a curve y is equal to x square भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि एग्जामिनर कैसे क्वेश्चन देता है। लेकिन ध्यान क्या देखना है कि अगर अलोंग लिख के आ जाए तो degree of freedom कितना होगा, हमेशा वन होगा। ओके, क्लियर बात। अब थोड़ा सा क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं, इसे मिटाऊं इधर वाला। एग्जाम्पल नंबर सिक्स देखो, सिक्स में क्या बोल रहा हूं, a particle a particle moving on a circular path circular path in X Y plane, in X Y plane. अब देखो, अब बताओ यहाँ पर degree of freedom कितना होगा। देखो पार्टिकल कहाँ मूव कर रहा है, एक्स वाई प्लेन में मूव कर रहा है। पहली बात तो एक्स वाई प्लेन बनाओ यहाँ पर, ये एक्स एक्सेस है, ये वाई एक्सेस है। अब उसने क्या बोला है, a particle moving on a circular path, ये नहीं बोला है कि अलोंग ए सर्कुलर पाथ, क्या बोला है, ऑन ए सर्कुलर पाथ। अगर मैं ये बोलूं कि ये वो पाथ है, ठीक है, तो अगर मैं ये बोलूं कि this is our path, एक ये है और ये है, ये पाथ है। अब इस पाथ में वो कहीं पर भी मूव कर सकता है, ऐसा होगा नहीं होगा बताओ। ये मेरा एक आर्बिट्री मैंने पाथ बोल दिया। अब इस पाथ में वो यहां पर इस यहां पर भी ऐसे ही मूव कर सकता है, यानी बहुत इसके नजदीक, इसके ओरिजिन के बहुत नजदीक, वो यहां भी मूव, इस पाथ में मूव कर सकता है, ऐसे ही मूव कर सकता है, और वो ऐसे ही मूव कर सकता है, ठीक है, और उसका मन चाहे तो यहां भी मूव कर सकता है, ऐसा होगा नहीं होगा, मतलब ये भी तो सर्कुलर पाथ हुआ और वो ऐसे ही मूव कर सकता है, है या नहीं है, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है आपको कि it is moving on a circular path, या बोलते हैं क्या कैसे मूव कर रहा है, एक सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है, तो वो कहीं भी हो सकता है, इसके बाहर अंदर इसके बीच में कहीं पर भी हो सकता है। इसका मतलब उसने करना सर्कल में है, उसने ये नहीं बोला फिक्स, कोई एक फिक्स पाथ की बात नहीं कर रहा है वो, उसने खाली सर्कुलर पाथ बोल दिया। अब वो सर्कुलर पाथ बहुत छोटा भी हो सकता है, बहुत लंबा भी हो सकता है, ठीक है, वो डिपेंड करेगा कि जो घूम रहा है। इसका मतलब this particle is independent to move in this way, this way, this way, this way, ठीक है, ये बात समझ में आ रही है। यानी उसकी जो रेडियस है वो भी फिक्स नहीं है। देखो इस केस में जो आर था वो क्या था मेरा, आर फिक्स था मेरा, लेकिन इस केस में जो इसका आर है वो क्या है, फिक्स नहीं है, are is not fix. अगर आर फिक्स नहीं है तो यहाँ पर आर फिक्स होने से ये एज ए कंस्ट्रेंट क्या हो रहा था, यूज यूज हो रहा था। लेकिन यहाँ पर आर फिक्स नहीं है तो ये एज ए कंस्ट्रेंट यूज नहीं होगा। इसका मतलब यहाँ पर जो एम है वो कितना है मेरे पास, जीरो है, और एन इक्वल टू तो वन ही है, एक पार्टिकल है। और डायमेंशन कहाँ प्लेन मूव कर रहा है, डायमेंशन कितनी होगी, टू होगी। तो यहाँ से degree of freedom कितना आ जाएगा, ये टू इंटू यानी one into two N D minus M होता है, one into two minus zero हो जाएगा, तो एफ इक्वल टू कितना आ गया, टू आ गया। तो degree of freedom कितना आ गया मेरे पास, टू आ गया। अब ध्यान देना हमेशा से कि जब भी क्वेश्चन में क्या लिखा हो, ऑन लिखा हो, क्या लिखा हो, on, on a circular path, on a parabolic path, on a hyperbolic path, ऐसा जब भी लिखा हो तो degree of freedom हमेशा कितना होगा, टू होगा। ठीक है, एक और एग्जांपल यहाँ पर नोट करके लिख देना, if in a language of question there is on, अगर ऑन आ जाए तो degree of freedom हमेशा कितना होगा, दो। ओके, एक और एग्जांपल देखो, अगर हम एग्जांपल नंबर सेवन की बात करें तो कुछ ऐसा एग्जांपल हो सकता है कि मेरे पास ये क्या है, एक कोन है, और इस कोन का ये क्या है, इसका जो सर्कुलर पाथ है ऊपर एक पार्टिकल ऐसे मूव कर रहा है, बताओ इसका degree of freedom कितना होगा। Along this circular path, a particle is moving along this circular path, what will be the degree of freedom of system. इस सिस्टम का degree of freedom क्या होगा बताओ। ऐसे मूव कर रहा है अलोंग this circular path, तो degree of freedom इसके लिए कितना आएगा, वन आएगा। ठीक है, और अगर वो कहाँ मूव कर रहा है, इसके इनर सरफेस में मूव कर रहा है, ऑन इट्स इनर सरफेस, तो degree of freedom will be equal to बताओ कितना होगा, टू हो जाएगा। अगर वो इसके आउटर सरफेस में मूव कर रहा है इधर कहीं, तो in this case degree of freedom equal to कितना हो जाएगा, अगेन टू हो जाएगा। ठीक है, किधर है बात, ओके। तो this is our degree of freedom. कब, जब यहाँ पर क्या लिखा हो, ऑन लिखा हो, या फिर ऐसा लिखा हो कि on a plane, on a hyperbolic plane, on a parabolic plane, ऐसे कुछ लिखा हो, तब वहां पर आंसर कितना आएगा हमारा, टू आएगा। degree of freedom का आंसर कितना आएगा, टू आएगा। एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हमने क्या किया यहाँ पर डेवलप किया, किधर है बात, ओके। Now थोड़ा सा क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कुछ और एग्जाम्पल की। और क्या लिख सकते हैं हम यहाँ पर, देखो एग्जाम्पल नंबर एट देखो, अगर मैं किसकी बात करूं, पेंडुलम की बात करूं, किसकी बात करूं, पेंडुलम, या फिर उससे पहले थोड़ा सा एक कॉन्सेप्ट डेवलप कर लेते हैं। कॉन्सेप्ट फॉर, अभी तक देखो, अभी तक हमारे पास क्या थे, सिंगल सिंगल पार्टिकल थे। एक पार्टिकल ये है, एक पार्टिकल ये है, एक पार्टिकल ये है, एक पार्टिकल ये है, एक पार्ट, सिंगल सिंगल पार्टिकल की बात कर रहे थे। लेकिन हम सब जानते हैं हमारे पास सिंगल पार्टिकल कभी नहीं होता, हमारे पास हमेशा क्या होता है, सिस्टम ऑफ पार्टिकल होते हैं, नंबर ऑफ पार्टिकल होते हैं। ठीक है, हमने पढ़ा है ना, जब हमने क्लासिकल मैकेनिक्स पढ़ रहे थे तो हमने सिस्टम ऑफ पार्टिकल या motion of system of particle बारे में डिस्कस किया था, और वहां पर डिस्कस किया था कि कभी भी हमारे पास एक सिंगल पार्टिकल वाला सिस्टम नहीं होता है, हमारे पास जो सिस्टम होगा उसमें नंबर ऑफ पार्टिकल होते हैं। क्योंकि अगर हम एक मोल गैस भी लेते हैं तो उसमें भी लगभग ten to the power twenty three number of atom होते हैं। ठीक है, तो इतने ज़्यादा नंबर ऑफ पार्टिकल हमारे पास एक साथ हो सकते हैं किसी भी एक सिस्टम में। तो अगर इफ, तो ऐसे हैशटैग बना के लिखना, degree of freedom, degree of freedom for more than more than one particle system, one particle system, ठीक है। कैसे निकालेंगे? देखो यहां पर दो केस है। पहला केस है if particle are independent, if particles are independent, अगर पार्टिकल कैसे हो, इंडिपेंडेंट हो, यानी उनका एक दूसरे से किसी भी टाइप का इंटरेक्शन है। जैसे हम कहाँ काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस में क्या अज्यूम करते हैं कि एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल में किसी भी टाइप का अट्रैक्शन और रिपल्सन का फोर्स नहीं लगा रहा है। तो अगर हम ऐसा कोई सिस्टम लें कि particle are independent from each other, from each other, वो एक दूसरे से क्या हो, इंडिपेंडेंट हो, then degree of freedom of system of n particle, degree of freedom of system of n particle will be equal to क्या होगा, sum of degree of freedom of individual particle. यानी अगर पहले पार्टिकल का degree of freedom F one है और दूसरे पार्टिकल का एफ टू है, तीसरे पार्टिकल का एफ थ्री है, डैश डैश, अगर मैं ये बोल रहा हूँ वहाँ पर एन नंबर ऑफ पार्टिकल है, कैपिटल एन, then उन सबको सम कर दूंगा तो क्या निकल के आ जाएगा, degree of freedom of system of particles निकल के आ जाएगा, ठीक है। आई बात समझ। अगर दो दो पार्टिकल सिस्टम होगा तो यहाँ तक आएगा, तीन पार्टिकल का होगा तो यहाँ तक आएगा, चार पार्टिकल होगा तो एक और आ जाएगा, पांच का होगा तो एक और आ जाएगा, ठीक है, क्लियर बात। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, degree of freedom of system of particle को डिफाइन करेंगे। कब, जब पार्टिकल एक दूसरे से क्या होंगे, इंडिपेंडेंट होंगे। Now case second, या उससे पहले इसमें एग्जाम्पल देख लें। चलो केस सेकंड देख लेते हैं पहले। केस सेकंड क्या है मेरे पास, केस सेकंड है इफ, यहाँ पे उधर लिखते हैं, ठीक है, या फिर एग्जाम्पल देखते हैं पहले, इस रिलेटेड एग्जाम्पल, फिर केस सेकंड देखेंगे कि जब वहां पर क्या हो, कुछ कंस्ट्रेंट लगे हो तो किस तरह से हम क्या करेंगे, degree of freedom को डिफाइन करेंगे। देखो भाई एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, एग्जाम्पल देखो, इसका एग्जाम्पल सात हो गए थे, आठवां एग्जाम्पल देखो कि मेरे पास अभी तक मेरे पास एक सिंगल पार्टिकल हमने लिया था इन फ्री स्पेस। अगर मैं ये बोलूं कि मेरे पास दो पार्टिकल हैं, एक एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट है और एक पार्टिकल ये है और एक पार्टिकल ये है, दोनों एक दूसरे से क्या है, इंडिपेंडेंट है। माना इसके कोऑर्डिनेट क्या है, x one comma y one comma z one है, इसके कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे, x two comma y two comma z two हो जाएंगे। तो मुझे ये बताना है कि यहाँ पर जो degree of freedom होगा कितना होगा। देखो both are independent from each each other and there are no constraint, किसी भी टाइप का यहाँ पर कंस्ट्रेंट नहीं है, तभी तो क्या है, इंडिपेंडेंट है। तो इन दो इंडिपेंडेंट पार्टिकल को की पोजीशन को डिस्क्राइब करने के लिए कितने नंबर ऑफ कोऑर्डिनेट की जरूरत है, एक दो तीन, एक दो तीन, यानी छह, छह नंबर, छह कोऑर्डिनेट की जरूरत है। And all the six coordinate are independent from each other, it mean degree of freedom of this system equal to six. अब इसको फॉर्मूले से कैसे करेंगे, देखो अगर मैं इस पार्टिकल का degree of freedom निकालूं, किसका, इसका कितना हो जाएगा बताओ, this is equal to three, अभी हमने पढ़ा था, इसको मैं एफ वन बोल दूं, और अगर मैं इस पार्टिकल का degree of freedom निकालूं, इसको मैं एफ टू बोल दूं, तो this will be equal to again three. First example ही हमने ये लिया था कि अगर मैं इसका इंडिविजुअली degree of freedom निकालूं कितना आएगा, तीन आएगा, इसका इंडिविजुअली कितना आएगा, तीन आएगा। तो total degree of freedom from this formula this will be equal to F one plus F two, तो कितना आ जाएगा ये थ्री प्लस थ्री, यानी आंसर will be six. कितना आ जाएगा ये आंसर, कितना आ गया मेरा सिक्स आ गया। कि सिंपल सी बात है। तो इसका degree of freedom कितना हो जाएगा हमारा, सिक्स हो जाएगा। उस तरीके से अगर मैं एक और एग्जाम्पल लूँ यहाँ पर, एग्जाम्पल नंबर नाइन, कि मान लिया मेरे पास यहाँ पर क्या है, एक स्फीयर है, ठीक है, एक स्फीयर है, और अगर मैं ये बोलूँ कि इस स्फीयर के सरफेस पर एक बॉल है, अब बताओ इसका degree of freedom कितना होगा। ये सिंगल पार्टिकल सिस्टम है जैसा पहले था कि ये कहाँ घूम रहा है, इस स्फीयर की सरफेस पर घूम रहा है। बताओ इसका degree of freedom कितना होगा। पहले तो ये देखो कंस्ट्रेंट क्या है इसमें, इसकी जो सेंटर से डिस्टेंस है वो क्या है, फिक्स है, this are is fix, यानी कंस्ट्रेंट कितना है यहाँ पर, वन है। नंबर ऑफ पार्टिकल कितने हैं, वन है। कितने डायमेंशन मूव कर रहा है, थ्री डायमेंशन में मूव कर रहा है। तो degree of freedom F equal to कितना आ जाएगा, this will be equal to one into three minus one, यानी कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। इसको वैसे ही बोल सकते हो कि this particle is moving on the surface of this sphere. अब ऑन आ गया, जहां ऑन आते ही degree of freedom कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। फॉर्मूला से इतना आया, और जो हमने लैंग्वेज के हिसाब से डिस्कस किया था वैसे भी कितना आ रहा है, टू आ रहा है। ये तो किसकी बात हुई, सिंगल पार्टिकल की बात हुई। लेकिन अगर मैं ये बोलूं कि यहाँ पर एक पार्टिकल न होकर दो पार्टिकल हैं, इस तरह से एक पार्टिकल यहाँ है और एक पार्टिकल यहाँ है, थोड़ा सा इसको मैं खिसका दूं इधर को, तो एक पार्टिकल यहाँ है और एक पार्टिकल कहाँ है, इधर इधर है। बताओ अब degree of freedom कितना होगा। अभी मेरे पास दो पार्टिकल हो गए, एक पार्टिकल यहाँ है, एक पार्टिकल यहाँ है, और दोनों इस स्फीयर के सरफेस में क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, ठीक है, यानी moving on the surface of this sphere. तो मान लिया इसका degree of freedom कितना है, एफ वन है, इसका कितना है, एफ टू है। कंबाइनली इनका कितना हो जाएगा, एफ वन प्लस सॉरी इसका कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, और इसका इंडिविजुअली कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो पूरे सिस्टम का degree of freedom कितना आ गया, F one plus F two आ गया, and this is equal to two plus two, यानी कितना आ जाएगा ये फोर आ जाएगा, ठीक है। अभी कंस्टेंट ऐड नहीं करेंगे क्योंकि कंस्टेंट क्या हो गया, जब मैंने एफ वन कैलकुलेट किया तब मैंने कंस्टेंट लेके कैलकुलेट किया ना, तो दोबारा नहीं लेंगे उसको। क्लियर है बात ना। अगला एग्जाम्पल देखो, अगर मैं क्या कर दूं, इन दोनों को, जो मेरे पास दो बॉल हैं, इन दोनों को एक स्ट्रिंग से क्या कर दूं, कनेक्ट कर दूं। तो इस तरह से मैंने क्या ली, एक स्ट्रिंग ली, या बोलते हैं स्पेयर लिया, या फिर स्ट्रिंग से मत बोलो अभी, अभी फिलहाल के लिए किससे बोलो, स्प्रिंग से बोल दो। किससे, स्प्रिंग से। एक मैंने यहाँ पर क्या लगा दी, स्प्रिंग लगा दी, और मैं अज्यूम करके चल रहा हूं कि जो स्प्रिंग है वो एक आइडियल स्प्रिंग है, और जो ऑसिलेशन हो रहे हैं वो वेरी वेरी स्मॉल ऑसिलेशन है। क्या है, वेरी स्मॉल ऑसिलेशन। कंडीशन क्या है मेरे पास, वेरी स्मॉल ऑसिलेशन वाली कंडीशन है। और दूसरी कंडीशन क्या है कि this spring is ideal spring. जो स्प्रिंग है वो कैसी स्प्रिंग है, एक आइडियल स्प्रिंग है जिसका जो स्प्रिंग कांस्टेंट है वो कितना है, के है। बताओ इस केस में degree of freedom कितना होगा, जरा समझो। एक्चुअल में जब भी हम स्प्रिंग लगाते हैं ना, तो spring produce no constraint, spring लगने से कोई भी कंस्ट्रेंट इंट्रोड्यूस नहीं होता है अंडर है this condition कि oscillation are very very small. जरा अज्यूम करो ये मेरे पास बॉल यहाँ पर है, इसको थोड़ा सा हिलाऊं, थोड़ा सा हिलाऊंगा, क्या इसके इसमें कोई इफेक्ट पड़ेगा? कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। इसे पता भी नहीं चलेगा कि ये बॉल हिल रही है या ऑसिलेट कर रही है, because ये इससे बहुत दूर है, यहाँ है ना, तो यहाँ वो ऑसिलेशन पहुंच ही नहीं पाएंगे। अगर मैं यहाँ इसको ऐसे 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 हिलाऊंगा, बहुत छोटे छोटे स्मॉल ऑसिलेशन कराऊंगा, तो इसको पता ही नहीं चलेगा कि यहाँ पर ये मोशन भी कर रहा है। यानी इन दोनों का मोशन एक दूसरे से क्या है, इंडिपेंडेंट है। तो अगर इसका degree of freedom F one equal to two है, इसका भी F two equal to two है, तो नेट degree of freedom इसके लिए भी कितना हो जाएगा, F one plus F two, तो आंसर कितना आ जाएगा मेरे पास, चार आ जाएगा। तो इस सिस्टम के लिए भी degree of freedom कितना हो जाएगा मेरा, फोर हो जाएगा। आपको लग रहा है यहाँ पे स्प्रिंग से कि both are connected with each other and this spring act like a constraint, लेकिन ऐसा नहीं होता है। स्प्रिंग किसी भी टाइप का कंस्ट्रेंट नहीं लगाती है for small oscillation. Small oscillation के लिए यहाँ पर हम कंस्ट्रेंट की बात नहीं करेंगे जब भी स्प्रिंग आएगी। क्लियर? Now अब देखो, अगर मैं क्या करूं, इसमें सेकंड केस में, तो पहला केस था, सेकंड केस क्या हो जाएगा, केस टू। केस टू में क्या हो जाएगा, इफ यहां पर क्या था, पार्टिकल are independent, तो केस सेकंड में क्या हो जाएगा, if particle are not independent, अगर जो पार्टिकल है वो इंडिपेंडेंट नहीं है, यानी वहां पर कुछ ना कुछ क्या है, they are connected by a constraint. If particle are, if there is if there is constraint constraint between particle, constraint between particle, particle के बीच क्या है, अगर वहां पर कोई कंस्ट्रेंट है तो हम किस तरह से वहां पर degree of freedom फाइंड करेंगे। देखो फॉर्मूला क्या होता है, in this case degree of freedom of system will be equal to कितना हो जाएगा, पहले तो हम क्या करेंगे, इंडिविजुअल पार्टिकल का degree of freedom निकालेंगे, जैसे हम इस केस में कर रहे थे फ्री पार्टिकल केस में, यानी पहले क्या निकालेंगे, F one plus F two plus D S plus का एफ एन निकालेंगे। फिर उसमें से जो number of constraint between the particle है उनको माइनस कर देंगे, then minus क्या कर देंगे, number of constraint, number of constraint को हम माइनस कर देंगे। ये बात समझ में आई? तो this is our formula. ये क्या है हमारे पास फॉर्मूला है। पहले क्या करेंगे, हर पार्टिकल का इंडिविजुअली विदाउट कंस्ट्रेंट को कंसिडर किए हुए क्या निकालेंगे, degree of freedom निकालेंगे। फिर उसके बाद जितने नंबर ऑफ कंस्ट्रेंट होंगे उनको क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। क्लियर है बात? ओके, देखो कैसे करेंगे, एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल सिंपल लेते हैं, या फिर कौन सा एग्जाम्पल हो जाएगा, नौ हो गया था, दसवां एग्जाम्पल देख लो। दसवां एग्जाम्पल क्या हो जाएगा मेरे पास, इस तरह से एक स्फीयर है और यहाँ पर एक बॉल लगी है और यहाँ पर एक बॉल लगी है, और इन दोनों बॉल को मैंने क्या कर दिया, एक स्ट्रिंग से क्या कर दिया, कनेक्ट कर दिया। अब इस केस में जो स्ट्रिंग है वो क्या है, इनएक्सटेंसिबल है, यानी वो खींच नहीं सकती। इसका मतलब अगर मैं थोड़ा सा मूव करूंगा तो इसके मोशन में भी क्या पड़ेगा, फर्क आएगा, यानी इसको मूव करने में ये भी क्या हो जाएगा, मूव हो जाएगा। Now they are not independent from each other, they are connected with each other by the help of this string. इसकी अगर लेंथ को मैं एल बोल दूं, this L length is fix, ये लेंथ क्या है मेरे पास यहां पर फिक्स है। ये बात समझ में आई? Now if this length is fixed then in this case number of constraint equal to कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। अब इसका degree of freedom without constraint कितना होगा, टू हो जाएगा। इसका degree of freedom without constraint कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो total degree of freedom of system will be equal to F one plus F two minus M, यानी माइनस वन आ गया, तो कितना आ गया बताओ, तो this will be equal to two two four minus one, तो आंसर will be three. तो इस केस के लिए जो degree of freedom हो जाएगा मेरा वो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। ठीक है, सिंपल से सिंपल से explanation, degree of freedom will be equal to three. Clear बात ना। अगला एग्जाम्पल देखो, एक और एग्जाम्पल नंबर इलेवन देख लूं। अगर मैं ये बोलूं कि मेरे पास यहां पर क्या है, एक सिस्टम है इस तरह से, ये दो बॉल हैं and these two ball are connected by a rod, जो फिक्स रॉड है उससे क्या हो रखे हैं, कनेक्ट हो रखे हैं, और they are free to move in free space. ठीक है, ये क्या है, ये क्या कर रहे हैं, एक स्पेस में या फ्री स्पेस में क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं। तो जब फ्री स्पेस में मूव कर रहे हैं, बताओ इसका degree of freedom कितना होगा इस पर्टिकुलर सिस्टम का, कैसे निकालोगे? पहले तो माना इसको मैं एम वन बोल दूं, इसको मैं एम टू बोल दूं, इसका degree of freedom कितना बोल दिया एफ वन, इसका degree of freedom F two. This is degree of freedom without assuming constraint, तो कितना हो जाएगा ये थ्री, because three dimension move कर रहा है, तो इसका भी कितना हो जाएगा थ्री। ये पहले वाला केस हो गया। और अब क्या करो, नंबर ऑफ कंस्ट्रेंट कितना है, एम इक्वल टू कितना है, वन है, तो degree of freedom F equal to कितना आ जाएगा, three plus three minus one, three plus three और माइनस कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो आंसर will be कितना, तीन तीन छः में से एक गया पाँच, तो degree of freedom कितना आ गया मेरा इस केस में, फाइव आ गया। ठीक है, आया एक्सप्लेनेशन समझ में ना। एक और एग्जाम्पल देखो, अगर ऐसे ही मैं क्या करूं, तीन बॉल ले लो, क्या करूं, इसको मिटाऊं मैं, एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व क्या हो जाएगा, एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व, मैंने तीन बॉल ले ली यहाँ पर, एक बॉल ये है, एक बॉल ये है और एक बॉल ये है। ठीक है, इसको लेंथ एल वन बोल दिया, ये एल टू बोल दिया, इसको एल थ्री बोल दिया। ये मेरे पास क्या है, एम वन है, ये एम टू है और ये क्या है मेरे पास एम थ्री है। L one, L two, L three, all three are fix, दोनों क्या है फिक्स है, and this system is free to move in space. जो कहाँ मूव कर रहा है, थ्री डायमेंशन में क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। ठीक है, ये बात समझ में आनी चाहिए, वो कहाँ मूव कर रहा है, थ्री डायमेंशन में मूव कर रहा है। ओके, अगर ये थ्री डायमेंशन में मूव कर रहा है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, यहां से मेरे पास degree of freedom F equal to कितना आ जाएगा, माना इसका कितना है एफ वन है, इसका कितना है एफ टू है, इसका कितना है एफ थ्री है। तो एफ वन की value without assuming constraint this will be equal to three, इसकी वैल्यू भी कितनी आ जाएगी थ्री, इसकी वैल्यू भी कितनी होगी थ्री, यानी कितना आ जाएगा ये three plus three plus three. ठीक है, माइनस नंबर ऑफ कंस्टेंट कितने हैं, एक दो तीन, तीन कंस्टेंट है तो माइनस थ्री कर दिया, तो degree of freedom F equal to कितना आ गया मेरे यहाँ पर सिक्स आ गया। तो degree of freedom will be equal to six. Clear है बात? ओके, now एक और एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल नंबर थर्टीन। अगर मैं ऐसा अज्यूम करूं कि मेरे पास यहाँ क्या है, एक पेंडुलम है यूं करके, and it is connected by a string. Let us say इसकी लेंथ कितनी है, एल है, जो कि फिक्स है। इसका मास मैंने एम बोल दिया and it is free to move in this plane. इस वर्टिकल इस वर्टिकल प्लेन में क्या कर रहा है, इस तरह से मूव कर रहा है, यूं करके, ठीक है, ऐसे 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 ऑसिलेट कर रहा है। हमको बताना है कि इसका degree of freedom कितना होगा। पहले क्या करो, इस मास का degree of freedom निकालो without assuming constraint. Let us say this degree of freedom is F one, तो एफ वन इक्वल टू कितना आएगा बताओ इसके लिए, F one will be equal to, एक प्लेन में मूव कर रहा है तो ऑन ए प्लेन, तो कितना आ जाएगा degree of freedom, टू आ जाएगा, ठीक है। अगर प्लेन में कोई एक पार्टिकल मूव कर रहा है तो उसका degree of freedom कितना होता है, टू होता है, ठीक है। इसका degree of freedom टू हो गया और कंस्टेंट क्या है यहाँ पर, एल है, यानी कंस्टेंट कितना है, वन है। तो degree of freedom of system F equal to कितना आ जाएगा, टू माइनस वन, तो degree of freedom कितना आ गया, वन आ गया। तो degree of freedom of pendulum equal to कितना आ गया, वन आ गया। अगर थोड़ा चेंज कर दूंगा, बताओ, अगर मैं ये करूं, यहाँ मैंने क्या लगा दी, इस तरह से एक स्प्रिंग लगा दी, अब यहाँ पर मैंने क्या लगा दिया, इस तरह से मास लगा दिया, अब ये ऐसे ऑसिलेट कर रहा है, बताओ इसका degree of freedom कितना होगा, बताओ। क्या अब ये फिक्स है? अगर हम इसकी लेंथ को एल बोलूँ किसी एक टाइम पर तो it is not fix, ये फिक्स नहीं है, तो it is not constant. तो इस केस में जहां कंस्टेंट था अब वो यहाँ कंस्टेंट नहीं है, तो degree of freedom कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है। तो इस केस में degree of freedom कितना आ गया मेरे पास, टू आ गया। अगर मैं ये बोलूँ कि कोई मेरे पास इस तरह से एक पेंडुलम है, ये कौन सा एग्जाम्पल हो गया था, चौदहवां होगा, ठीक है, और इसको क्या बोल दूँ, पंद्रहवां एग्जाम्पल बोल दूँ। एक मेरे पास यहाँ पर इस तरह से एक पेंडुलम है and which is free to move in this way, यानी it is this type of pendulum जो ऐसे भी घूम रहा है, देखो ऐसे भी ऑसिलेट कर रहा है और ऐसे भी ऑसिलेट कर रहा है, ठीक है। अगर मैं ये बोलूँ कि किसी पॉइंट ऑफ टाइम पर मेरा पेंडुलम यहाँ पर है तो ये ऐसे भी कर रहा होगा, यानी इन फाई कैप डायरेक्शन, और वो थीटा के डायरेक्शन में क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। This type of pendulum is known as spherical pendulum. आप इसको ऐसे अज्यूम कर सकते हैं कि कोई एक पार्टिकल है वो किसी एक स्फेरिकल सर के स्फेरिकल सेल के इनर सरफेस में क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। तो बताओ कितना होगा degree of freedom इसका। अगर मैं खाली पार्टिकल का देखूंगा विदाउट अज्यूमिंग कंस्ट्रेंट तो एफ इक्वल टू कितना हो जाएगा, देखो without assuming constraint F equal to three हो जाएगा, ठीक है, होगा नहीं होगा, थ्री डायमेंशन मूव कर रहा है तो F equal to three. Constraint कितना है मेरे पास, एम इक्वल टू वन है, इसको मैं एफ वन बोलूँ तो total degree of freedom F equal to कितना आ जाएगा, ये थ्री माइनस वन यानी कितना आ गया, टू आ गया। तो degree of freedom will be equal to two, clear बात। तो इस केस में भी degree of freedom कितना आएगा मेरा, टू आएगा। तो ये क्या थे, कुछ एग्जाम्पल थे, और कुछ और याद आ रहे हैं, ठीक है, ओके। तो ये तो क्या हो गया हमारे degree of freedom हो गए। अब बचता है यहाँ पर क्या, degree of freedom of rigid body. इसको मिटाऊं मैं, हेड डालो degree of freedom of rigid body. पहले तो बताओ रिजिड बॉडी क्या होती है। देखो, ऐसी बॉडी जिसका शेप और साइज क्या होता है, फिक्स होता है, और जिसके पार्टिकल के बीच की डिस्टेंस क्या रहती है, अनचेंज रहती है, उसको हम क्या बोलते हैं, रिजिड बॉडी बोलते हैं। अब हम क्या करेंगे, उसका degree of freedom निकालेंगे। Degree of freedom of rigid body कैसे फाइंड करेंगे? देखो, मान लिया मेरे पास यहाँ पर क्या है, एक क्यूबिकल शेप की रिजिड बॉडी है, ठीक है, जिसका शेप, साइज और उसके पार्टिकल के बीच की जो सेपरेशन है वो क्या है, फिक्स है। इस टाइप की बॉडी को हम क्या बोलते हैं, रिजिड बॉडी बोलते हैं। माना इसका सेंटर है, ये कौन सी एक्सिस हो जाएगी, इसको मैं वाई एक्सिस बोल दूं, ये कौन सी हो जाएगी फिर जेड जेड एक्सिस, और ये कौन सी हो जाएगी हमारी एक्स एक्सिस। तो this is our X axis. Now this rigid body can move along X axis, sorry ये एक्स एक्सिस है, can move along X axis, यहाँ को भी मूव कर सकती है, ये यहाँ को भी मूव कर सकती है, यहाँ को भी मूव कर सकती है। यानी जब वो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग, वाई एक्सिस के अलॉन्ग और जेड एक्सिस के अलॉन्ग मूव कर रहा है तो वो कैसा मोशन कर रहा है, ट्रांसलेशनल मोशन। और due to this translation motion it has three translational degree of freedom. कितने होते हैं, three translational degree of freedom, ठीक है, three translational degree of freedom, तीन ट्रांसलेशनल degree of freedom. अगला देखो, दूसरा, ये रोटेट भी कर सकता है along X axis, along Y axis, यानी वो ऐसे रोटेट कर सकता है, या वो ऐसे रोटेट कर सकता है, या वो ऐसे रोटेट कर सकता है। तो इसके बाद क्या होंगे, three rotational degree of freedom भी होंगे। लेकिन जब पार्टिकल की बात करते हैं, ये पार्टिकल है मेरे पास ना, अगर मैं इसको एक्स एक्सिस अलोंग रोटेट कराऊं तो इसका इफेक्ट नेग्लेक्ट होगा, क्योंकि वो क्या है, खुद ही पॉइंट है, एक पार्टिकल की तरफ बिहेव कर रहा है, तो इसका रोटेशनल क्या होगा, नेग्लिजिबल होगा। तो इसलिए हम पीछे जो जो भी केस डिस्कस कर रहे थे वहां हमने किसकी बात नहीं करी, रोटेशन की बात नहीं करी, लेकिन यहाँ पर हमको करना पड़ेगा क्योंकि क्या है, उसका फाइनाइट शेप और साइज है। ओके, तो तीन ट्रांसलेशन, तीन रोटेशनल, तो टोटल degree of freedom कितने हो गए यहाँ पर, सिक्स आ गए। ठीक, अब हर बार ऐसे तो करेंगे नहीं, तो उससे क्या होता है, एक फॉर्मूला होता है, formula for degree of freedom of rigid body, rigid body ये होता है मेरे पास कितना, d into d plus one divide में कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, जहां d क्या है, डायमेंशन है, ठीक है, जो d है वो मेरे पास क्या है, डायमेंशन है। किधर बात, तो d equal to three होगा तो क्या आ जाएगा, ये थ्री डी आ जाएगा, d equal to to होगा तो कितना आ जाएगा, टू टू डी आ जाएगा, d equal to one होगा तो कितना आ जाएगा, वन डायमेंशन आ जाएगा। ठीक, तो this is formula for degree of freedom of a rigid body. और अगर हम इस तरह से देखेंगे तो क्या होगा, थ्री डायमेंशन रिजिड बॉडी की degree of freedom कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। आप यहाँ देख के भी रख सकते, मतलब रख के भी देख सकते हो, तीन तीन रखो यहाँ पर तो तीन चार तीन दूना छः आ जाएगा। ठीक है, तो this is all about degree of freedom. और भी इसमें बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, आप खुद से क्या करना, एक बार ट्राई करने की कोशिश करना, जो भी एग्जाम्पल आपको मिले और उसका degree of freedom निकालने की कोशिश करना। जो जेसी उपाध्याय बुक है उसमें जो एक्सरसाइज है वहाँ पर भी क्या है, बहुत सारे क्वेश्चन है degree of freedom फाइंड करने से रिलेटेड। अब उनको भी क्या करना, सॉल्व करना। अगर आपसे सॉल्व हो पा रहे हैं तो इसका मतलब आपको degree of freedom का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है। ठीक है, तो आज के इस लेक्चर को यहीं पर समाप्त करते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट क्लास क्लास में एक और नए टॉपिक के साथ। तो पहले thank you, धन्यवाद, बाय बाय।